tableau यूज़ ही इसी वजह से होता है कि आप data visualization कमाल की टका के डैशबोर्ड्स बना सकें, और इस लेक्चर के अंदर हम वही सीखने वाले हैं कि किस तरीके से आप data visualization करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख भी रहे हो। That's good. Let's jump into the screen. अब यहाँ पे आप देखें कि हमने अपने डेटा को एक्सप्लोर किया, अच्छे तरीके से डेटा को देखा। अब यहाँ पे अगर आप बॉटम पे आएंगे, यहाँ पे डेटा सोर्स आपके पास आ रहा है। इसका मतलब है जितने किस्म के आपके पास डेटा सेट्स अवेलेबल हैं जो आपने लोड किए हों वो यहाँ पे क्लिक करने से आ जाएंगे। फिर आपके पास शीट आ रही है, फिर आपके पास यहाँ पे प्लस का साइन आ रहा है जो कहता है न्यू वर्कशीट बनाएं, फिर आपके पास न्यू डैशबोर्ड का साइन है, फिर आपके पास न्यू स्टोरी का साइन है। सो, अब हमने क्या करना है, शीट का मतलब ये है कि जितने भी आपने प्लॉट्स बनाने हैं वो सेपरेट शीट के अंदर होंगे। फॉर एग्जांपल मैं इस शीट पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने इस शीट पे क्लिक किया, you will see this kind of dashboard there या this kind of sheet there. अब हमारे पास इस शीट के अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल हैं, मैं बारी बारी सबको समझाऊंगा। पहले लेफ्ट साइड के ऊपर देखते हैं। अगर आप लेफ्ट साइड के ऊपर देखें तो हमारे पास यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है, एनालिटिक्स लिखा हुआ है, एंड then हमारे पास टेबल है। फॉर एग्जाम्पल ये सारे का सारा टेबल हमें क्या बता रहा है, ये सारे कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं जो ऊपर हैं, और ये हमारे पास है न्यूमेरिक कॉलम्स, यानी कि हमारे पास जो न्यूमेरिक कॉलम होंगे वो हमेशा नीचे होंगे, ये कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं। फिर अगर एनालिटिक्स पे हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास constant line, average line, median with quartile and there are many other things which we can do in in आपका डैशबोर्ड है उसके अंदर। फिर मॉडल अगर आपने लगाना है, एवरेज का, ट्रेंड लाइन का, फॉरकास्ट करना है, क्लस्टर करना है, रेफरेंस लाइन बनानी है, whatever you want to do you can click on the analytics and you can do that. लेकिन डेटा पे हमारा पहला काम है। फिर यहाँ से आप फिल्टर भी कर सकते हैं कि आपके डायमेंशन हो, मेजर हो, कमेंट हो, whatever you want to filter, आप यहाँ पे वो डेटा सेट लेके आ सकते हैं जब आपके पास सौ या सैकड़ों की तादाद के अंदर कॉलम्स होंगे। व्यू डेटा करना है, you can also click here, तो आपके पास डेटा व्यू भी हो जाएगा ऑन ऑन the go. यहाँ पे आप देखें आपके पास डेटा व्यू होके आ गया, ठीक है। लेकिन मैं इसको बंद करता हूँ और यहाँ से आप क्लिक करके आप देख सकते हैं create calculated fields, parameters, group by folder भी आप कर सकते हैं। You can do many other things as well. ये तो होगी पहली चीज़। फिर आपके पास क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहे हैं पेजेस। यहाँ पे आप डिफरेंट किस्म के पेजेस बना सकते हैं। ये आपके फिल्टर्स हो गए and then you have marks here. ये किस तरीके से कैसे यूज होंगे वो will see that. जो मेजर चीज़ है आपके पास वो है कॉलम्स एंड रोज। क्यों? क्योंकि जब भी आपने कोई प्लॉट बनाना होता है उसके एक्स एक्सिस होते हैं, वाई एक्सिस होते हैं, और उसी हिसाब के आपको कॉलम एंड रोज को रखना पड़ता है। और यही चीज़ यहाँ पे है, आप किसी भी फील्ड यानी कि किसी भी आपके वेरिएबल्स को उठाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे ड्रैग करेंगे, फिर इसी तरीके से किसी और को उठाएंगे वो यहाँ पे ड्रैग करेंगे, सो तीसरे को उठाएंगे वो यहाँ पे ड्रैग करेंगे। So whatever you are going to do by dragging these variables categorical and numerical, आपके चार्ट्स बनते जाएंगे, ठीक है। और फिर यहाँ से आप सेलेक्ट और ड्रैग क्या करेंगे, आप यहाँ से कोई भी एक कॉलम टाइप देखेंगे, सॉरी प्लॉट टाइप देखेंगे और उसकी बेस पे आपका प्लॉट बन जाएगा। जस्ट क्लिक एंड ड्रैग की बेस पे बहुत ही आसान चुटकियों के अंदर बनेगा इस तरीके से। सो लेट्स सी कि हमारे पास ये प्लॉट कैसे बनते हैं और इसको हम समझते हैं कि किस तरीके से हमारे पास ये प्लॉट आने वाले हैं। सबसे पहला काम मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ से एज को उठाता हूँ और यहाँ पे मैंने इसको फिट कर दिया और ये मेरे पास एज का ऑटोमेटिकली एक प्लॉट बन गया रोज़ की बेस पे। फिर मैं क्या करता हूँ, फेयर को उठाता हूँ और फेयर को मैं कॉलम की बेस में रख देता हूँ। And now you can see कि हमारे पास जो प्लॉट है वो कुछ इस तरीके से हमारे पास आ रहा है एंड वी डोंट नो कि हमें ये प्लॉट चाहिए भी या नहीं चाहिए, ठीक है। So for that reason we can see कि हमें दो या दो से ज़्यादा क्या चाहिए होती हैं, कॉलम्स चाहिए होते हैं। तो मैं यहाँ से इसको करता हूँ रिमूव और मैं एज को उठा के यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। And now you can see कि हमारे पास कुछ इस तरीके से बन गया। अगर आप देखें हमारे पास यहाँ पे कलर और बाकी चीज़ों की भी वैल्यूज़ आ रही हैं, बट अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास एक कॉन्टीन्यूस वेरिएबल है। मेजर इसकी क्या है, सम है, एवरेज है, काउंट है, डिस्टिंक्ट है। Whatever you want to do you have to click on that. For example मैं एवरेज पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास एज की एवरेज आ गई है। And I can go again, मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ कि यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं एज को प्लॉट करता हूँ। ये मैंने एज रखी, यहाँ पे एज आ गई। जैसे ही मैं यहाँ से बार प्लॉट को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ से मैं सेक्स को भी इसी के ऊपर रख देता हूँ। नाउ यू कैन से कि हमारे पास यहाँ पे दो चीज़ें आ गई हैं, एक एज है, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, यहाँ पे आप देखें ये फीमेल की एज और दूसरी एज सेपरेट हो गई है। तो ये हमारे पास दो बार प्लॉट्स यहाँ पे बन के आ गए हैं, ठीक है। But we can, what we can do, we can actually play in another way. मैं यहीं से सेक्स को उठाता हूँ और कॉलम के अंदर पेस्ट कर देता हूँ। Now you have two columns, ठीक है, दो कॉलम्स आपके बन गए हैं और दो बार प्लॉट्स आपके सामने कुछ इस तरीके से शो हो गए हैं, ठीक है। And this is how you can play. अब यहाँ से मैं कलर सेलेक्ट करता हूँ, कोई भी कलर आप दे सकते हैं इनको भी, लेकिन we can also do other things as well. मैं यहाँ पे सेक्स की बजाय अब क्या करता हूँ, यहाँ से कैबन, कैबन ने पी क्लास को उठा लेते हैं। जैसे मैंने पी क्लास को रखा, आपकी डेटा की टाइप चेंज हो गई है। And now we have to click और ड्रैग द प्लॉट टाइप। यहाँ से मैंने अब ये वाला प्लॉट टाइप सेलेक्ट किया, मैं ये भी कर सकता हूँ। और आप देखें कि जैसे मैं प्लॉट टाइप सेलेक्ट कर रहा हूँ मेरा प्लॉट डिफरेंट किस्म का बन रहा है, लेकिन इसके लिए आपको नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा प्लॉट आपने कब बनाना है। For, for, for now you can see कि हमारे पास लेफ्ट साइड पे वैल्यूज़ हैं, जो हमारे पास किस चीज़ की वैल्यू है we should know about that, जो हमने कोई भी एक मेजर्ड वेरिएबल वहाँ पे रखा था। मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ कि हमारे पास यहाँ पे है जी सेक्स, मेल एंड फीमेल आ गया। मैं अब उठाता हूँ यहाँ से फेयर को और मैं रोज़ में यहाँ पे रख देता हूँ। You will see कि ये रोज़ है। रोज़ का मतलब है जो इस तरीके से डेटा जा रहा है कॉलम्स के अंदर, और जो कॉलम्स हैं वो ऊपर से नीचे आ रहा है। So that's why we have to look into it. अब सेक्स और फेयर का यहाँ पे क्या आ गया, सम आया, ठीक है, फेयर का सम आया। आप फेयर के सम को चेंज भी कर सकते हैं इनटू एवरेज, तो ये एवरेज हो गया। अब आपको पता है कि ये एवरेज फेयर है। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँ, you will see कि ये एवरेज फेयर है, ठीक है। और एवरेज फेयर के साथ साथ आप एक और काम भी कर सकते हैं, आप यहाँ पे मेल और फीमेल को भी सिलेक्ट कर सकते हैं सेपरेटली, ठीक है। कीप ओनली मेल हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। अगर आपने मेल और फीमेल दोनों को रखना है then you can also do that. आप यहाँ से इसकी विड्थ भी चेंज कर सकते हैं and you can do a lot of other things, ठीक है। मैं आपको दोबारा से एक और चीज़ दिखाता हूँ, मैं इसको रिमूव करता हूँ। सेक्स हमारे पास आ गया और सेक्स के अंदर हमारे पास फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे करता हूँ जी कैबन, कैबन एक्स पे कर लिया, ठीक है। एंड now, बल्कि नहीं, ये हमारे पास कैटेगोरिकल वैल्यू है, हम यहाँ पे करते हैं एम्बार्क्ड, कि जहाँ जहाँ से लोग एम्बार्क किए थे और उनकी उम्रें क्या थी। ये उनकी उम्रें हैं, सी क्यू एंड एस, ये तीन एरियाज हैं जहाँ से ये एम्बार्क किए थे। तो ये हमेशा हमें सम बता रहा होता है, हम इसको एवरेज पे ले जाते हैं and now you can see कि ये एवरेज है हमारे पास, ठीक है। और अब आप यहाँ पे फिल्टर डायरेक्टली भी लगा सकते हैं, आप रेंज भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि हमने सिर्फ वही वैल्यू लेनी है जो हमने स्टार्ट में किया था। आप यहाँ पे अपना कर्सर ला के इन बार्स को थोड़ा सा चौड़ा भी कर सकते हैं for the beautification, something like this. अब चेक करें, और अब लेकिन थोड़ा सा काम ये हो गया कि आपकी बार कुछ ज़्यादा ही साइड पे हो गई है। So this is how you can actually play with this. अब मैं क्या करूँगा, इनको सेक्स की बेस पे कलर करने की कोशिश करता हूँ एंड let's see कि हमारे पास क्या डेटा आता है, और मैं ये वाला प्लॉट बनाने की कोशिश करता हूँ। And here you can see कि हमारे पास जो सेक्स की बेस पे डेटा आया है वो सिर्फ और सिर्फ मेल का क्यों आ रहा है। Let's see, edit filters, यहाँ पे फीमेल्स को मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड here you go. तो मेल का अलहदा आ गया डेटा, फीमेल का अलहदा आ गया। And now I can actually drag this plot like this, और ये मेरे पास कुछ इस तरीके से प्लॉट एक बन गया, ठीक है। बहुत ही आसान है और आप देख सकते हैं कि हमारे पास जितना चाहेंगे आप वैसा प्लॉट बनेगा। और ये मैं थोड़ा सा इसको कर रहा हूँ, वो ज़्यादा प्रिसीजन के साथ हो रहा है open. So this is how you can play with the plot. और आप यहाँ पे इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं, you can do a lot of other things as well, ठीक है। और डिटेल्स भी इसकी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। You can actually label text के अंदर क्या है, फॉन्ट क्या रखना है आपने, ठीक है। फॉन्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे रखता हूँ बारह, बारह के बाद मैं थोड़ा सा जूम इन करके दिखाता हूँ, tableau नोटबुक की बजाय मैं यहाँ पे टाइम्स न्यू रोमन इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे बारह को सिलेक्ट करता हूँ, एंटर कर दिया, एंड यू विल सी कि यहाँ पे फॉन्ट्स आप चेंज हो रहे हैं। मैं इसको अगर चौदह करता हूँ, enter, and now you will see कि we have different font, font not font. All का मैंने कर दिया एक ही दफ़ा, और शो मार्क लेबल्स, और यहाँ पे क्लिक करने से आपके जो लेबल्स हैं वो ऊपर बार्स के भी शो हो रहे हैं, and this is how your plot will look like. ठीक है, सो आप देख सकते हैं कि आपके प्लॉट के फॉन्ट वगैरह सारे आप चेंज कर सकते हैं। फिर यही नहीं, आप कीप एंड एक्सक्लूड भी कर सकते हैं, किसी भी एक कॉलम को रख भी सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। तो ये प्रॉपर आपके पास एक इमेज जो है वो बन गई है। आप अपनी मर्जी का प्लॉट भी बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, स्टैक बार पार्ट प्लॉट बनाना है, लाइन प्लॉट बनाना है, whatever you want to create. लेकिन उसके लिए आपको एंड्रयू अबेला की गाइड देखनी पड़ेगी। एंड्रयू अबेला की गाइड क्या कहती है, अगर आप यहाँ पे लिखेंगे Andrew Abela guide for plotting, तो यहाँ पे आपके पास कोई भी एक एंड्रयू अबेला की जो गाइड है उसे आप ओपन कर लें। यहाँ पे यह बताता है कि चार किस्म के आप प्लॉट की टाइप्स बना सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपके पास डेटा किस किस्म का है। अगर आपने डिस्ट्रीब्यूशन देखनी है तो ये किस्म के प्लॉट बनेंगे, अगर आपने कुछ और किस्म की चीज़ें देखनी है तो आप डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स बनाएंगे। तो इस एंड्रयू अबेला की गाइड को गूगल पे ज़रूर सर्च करें और इसकी बेस पे आपको जब पता चलेगा कि एक्स एक्सिस पे क्या रखना है, वाई पे क्या रखना है, and then you can utilize the power of plotting. ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके अलावा बहुत ज़्यादा प्लॉट्स आप बना सकते हैं और इंशाल्लाह हम आने वाले दिनों के अंदर वो प्लॉट्स बना के देखेंगे। एक शीट हमने बनाई, एक प्लॉट बनाया, एंड ये डिफरेंट कॉलम्स की बेस पे आप और भी इसके अंदर चेंजेस ला सकते हैं। और मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख भी रहे हो, प्रैक्टिस भी करते जाएं। See you in the next one. Like, share, subscribe और अपने दोस्तों के साथ भी इस कोर्स को शेयर करें, कर दें। See you in the next one.